दुनिया के टॉप ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स की बात करें और उसमें Ray Dalio साहब का नाम ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। दोस्तों, सबसे बड़ा हेज फंड चलाने वाले व्यक्ति यही हैं, ब्रिज वाटर हाउस के नाम से चलाते हैं। ऑब्वियस सी बात है, सबसे बड़ा हेज फंड चला रहे हैं दुनिया का और कंसिस्टेंटली 26, 28, 30% का अगर एनुअलाइज सीएजीआर कोई रख रहा है तो वो साधारण इंसान तो नहीं होगा। आज के इस वीडियो में मैं उनके दो प्रमुख सीक्रेट्स शेयर करने वाला हूं, जो छोटी-छोटी मगर मोटी बातें हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा अगर आप पोर्टफोलियो एलोकेशन को लेके सीरियस हैं और अगर आप सीखना चाहते हैं कि बड़े लोग किस तरह से सोच रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, दोस्तों, आगे जाने से पहले मैं बता दूं, आज से कुछ डिकेड्स पहले Ray Dalio साहब ऑलरेडी फेम गेन करने लग गए थे। इनका नाम ऑलरेडी वॉल स्ट्रीट पे चलने लग गया था because he was too good in predicting the various rise and falls into the market. और तभी एक दिन उनने कहा कि यूएस मार्केट का सबसे बड़ा रिसेशन और फॉल अब से शुरू होने वाला है। दोस्तों, उसके बाद पता है क्या हुआ था? उसके बाद उनके सारे क्लाइंट्स उनको छोड़ के गए थे, उसके बाद उनके सारे पैसे खत्म हो गए थे, उसके बाद वो खुद कर्जे में आ गए थे। Reason was because his prediction went too wrong. US की सबसे बड़ी रैली उसी साल से शुरू हुई and that is when he realize that market is supreme और मार्केट के साथ कभी हमको फाइट नहीं करना चाहिए और यूएस मार्केट को शॉर्ट करना इतनी भी अच्छी बात नहीं है, specially in long run. So दोस्तों, आपको एक चीज समझनी है कि Ray Dalio साहब जो इतने लेजेंड बने हैं आज के टाइम पे, he himself is humble enough to admit that he also in several times in his careers went wrong. But आज हम सीखेंगे कि वो सही चीज कौन सी कर रहे थे जिसके कारण वो आज इस शिखर पे पहुंच पाए। सो दोस्तों, ये एक कंसेप्ट को फॉलो करते हैं जिसका नाम है ऑल वेदर इन्वेस्टिंग। इनका ये कहना है कि पोर्टफोलियो ऐसा बनाओ कि चाहे आंधी हो या तूफान, चाहे बुल मार्केट हो या बेयर मार्केट हो, आपका पोर्टफोलियो हमेशा परफॉर्म करना चाहिए। और इसमें काफ़ी सेंस भी है। इनने अपनी काफ़ी सारे इंटरव्यूज, काफ़ी सारी किताबों में भी इस बारे में बात करी है। उनका ये कहना है कि जब आप डोमेस्टिक इक्विटीज, जैसे हम इंडिया में हैं तो केवल हम इंडियन इक्विटीज में अगर एक्सपोजर रखते हैं, केवल हम इक्विटी में रखते हैं, कमोडिटी में नहीं रखते हैं, केवल हम इक्विटी में रखते हैं, हम गोल्ड में नहीं रखते हैं, हम इंटरनेशनल मार्केट्स में अगर एक्सपोजर नहीं रखते, तो हम एक बहुत बड़े रिस्क के साथ चलते हैं। आप लोगों को बता दूं कि रशियन मार्केट एक टाइम पे 10 साल तक अंडर परफॉर्म किए थे, जापानीज मार्केट 15 साल तक अंडर परफॉर्म, अंडर परफॉर्म मतलब 10-15 साल तक कहीं चले नहीं थे, नो रिटर्न। तो उसी तरीके से इनका ये कहना है कि आप कभी भी ये नहीं कह सकते हो कि जस्ट because मेरी डोमेस्टिक इकोनॉमी हमेशा से एक स्ट्रेट लाइन पे चली है सो हमारी इकोनॉमी को कभी कुछ नहीं हो सकता, स्टॉक मार्केट्स हमेशा लीनियर फैशन में रिटर्न देंगे, जो कि बिल्कुल सही भी है एक तरीके से देखा जाए तो। इनके ऑल वेदर इन्वेस्टिंग के माइंडसेट के हिसाब से ये कहता है कि थोड़ा बहुत आप डोमेस्टिक में डालो, डाइवर्सिफाई इस तरह से करो, सिर्फ डाइवर्सिफाई स्टॉक्स में ही मत करो, डाइवर्सिफाई आप अक्रॉस द नेशन भी करो, diversify across the asset class करो। तो वो कहते हैं कि आप गोल्ड में भी थोड़ा बहुत डालो, रियल एस्टेट में भी थोड़ा बहुत डालो, फिक्स्ड Bonds में भी डालो, आप जो फिक्स्ड रिटर्न देंगे कम देंगे लेकिन यील्ड आपको देंगे, रिटर्न्स देंगे, उसमें भी डालो। और साथ में जब आप इक्विटीज में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप केवल डोमेस्टिक मतलब अपने ही देश की इक्विटीज में इन्वेस्ट मत करो, आप विदेशों में भी इन्वेस्ट करो, बिकॉज उससे आप लोगों का जो प्रोबेबिलिटी होता है और हेजिंग होती है पोर्टफोलियो की वो बहुत अच्छी हो जाती है। आप में से काफ़ी सारे लोग सवाल पूछेंगे भाई इसका प्रूफ क्या है, बिकॉज हम लोग बैक टेस्ट करते हैं एक दो साल, दस साल, आठ साल, करेक्ट। इनकी कंपनी ने 75 ईयर के डेटा पे इसको टेस्ट किया है, जिसमें इनने सारे क्रैशेस, बूम, बर्स्ट सब कुछ लिया है। अब ऑब्वियस सी बात है, इतना बड़ा इंसान बोल रहा है तो कुछ तो सब्सटेंस होगा। तो पहला सवाल कमेंट्स में आप लोग बिल्कुल लिखना, सच सच लिखना, आप में से कितने सारे लोग हो जो इंडियन इक्विटी के अलावा विदेशों में भी इन्वेस्ट करते हो थ्रू एनी सोर्स। आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हो, ईटीएफ करते हो, कुछ भी करते हो, कितने लोग करते हो कमेंट्स में जरूर लिखना, ताकि आप मुझे पता लग सके आप में से कितने लोग ऑलरेडी इस चीज को लेके सीरियस हैं। नेक्स्ट आप लोगों को बता दूं कि अभी हाल फिलहाल में इनका अगर आप पोर्टफोलियो देखोगे तो इनके पास बहुत ज्यादा वेटेज इक्विटीज में है यूएस मार्केट्स के। अमेजॉन है, वॉलमार्ट में बहुत बड़ा इनका स्टेक है, फेसबुक है, बर्कशायर हैथवे है, टेस्ला है। एक तरीके से देखा जाए जो फॉर्च्यून 100, फॉर्च्यून 500 की टॉप कंपनीज है उसका एक्सपोजर लेके रखा है। अब जाहिर से सोचने वाली ये बात है कि ये कंपनीज ऑलरेडी इतनी बड़ी हो गई हैं तो फिर भी ये क्यों इधर इन्वेस्ट कर रहे हैं, इधर तो मल्टी बैगर वाला सीन ही नहीं है। क्योंकि सिंपल सी बात है दोस्तों, मल्टी बैगर की चाह में आप अपना सेफ्टी क्वेश्चन भूल जाते हो। These people are wise enough to understand कि बॉस मेन गेम तभी आप खेल पाओगे जब कैपिटल प्रिजर्व कर पाओगे। आप एक रुपए का एक पेनी स्टॉक जिसका कोई फंडामेंटल नहीं है उसको खरीद के आप सोचोगे 100 हो जाए, उससे लाख गुना बेटर होता है अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप ऐसे स्टॉक पे इन्वेस्ट करते हो जो आपको पता है कि ईयर ऑन ईयर 15% का भी रिटर्न दे तो वो कंपाउंडिंग में एक अच्छा बनेगा। तो पहले अपने दिमाग में ये क्लैरिटी लेके आइए आप लोग कि आपको बस रैंडम जगह पे नहीं करना। जब इतने बड़ा बिलियनर फंड मैनेजर खुद यूएस में इतना ज़्यादा एक्सपोजर लेके बैठे हैं तो कुछ तो बात होगी, राइट? ने अक्रॉस द ग्लोब करके भी रखा हुआ है। He has invested into various countries but still his highest exposure in US. So that brings us to the question, क्या हमें यूएस बाजार में करना चाहिए इन्वेस्ट? ऑफ कोर्स हमें अपने पोर्टफोलियो का एक पोर्शन इंटरनेशनल मार्केट्स में भी करना चाहिए। तो अब ये सारी चीजें तो मैंने बता दी, बट अब हमको देखना है वो चार कौन से प्रमुख रीजंस हैं कि हमें यहां पर इन्वेस्ट करना चाहिए। What are the major reasons? चलिए मैं बताता हूं।
पहला चीज़ है, अगर ब्रॉडर होराइजन में आप देखेंगे, लास्ट हंड्रेड ईयर्स का आप डेटा स्टैटिस्टिकली देखेंगे तो आपको एक चीज़ दिखेगी कि US markets has outperformed Indian markets. मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हमेशा ऐसा रहेगा, बट हिस्ट्री तो भाई यही चीज़ बता रही है that yes, so far statistically US markets has always outperform Indian markets and that's why हम लोग डाउ जोन्स को फॉलो करते हैं, हम लोग डाउ फ्यूचर्स को फॉलो करते हैं rather than vice versa. So that's number one. Second, ताकि जो रुपी का डेप्रिसिएशन होता है ना, आप उसको बीट कर सको। For example, let's take an example, आज अगर आप लोगों ने यूएस मार्केट में इन्वेस्ट किया, ठीक है, और आज का वैल्यू एग्जाम्पल ले रहे हैं कि 72 रुपीस पे अगर चल रहा है हमारा, अ, ये, कल को जब यही वैल्यूएशन 82, 85 पे आ जाएगी, बिकॉज रुपी तो डेप्रिशिएट होते जा रहा है, तो आपका इन्वेस्टमेंट अगर साइडवेज भी रहा ना, तो because of this currency depreciation जो रुपी में हुआ है उसके कारण आपको गेन होगा। और यही चीज़ का फायदा काफ़ी सारे हमारे देश के एच एन आईज उठाते हैं बाहर इन्वेस्ट करके कि भाई अगर वो इक्विटी साइडवेज भी रही या 5-10% भी दी तो बाकी हमको करेंसी करके दे देगी। तो ये बहुत सारे लोग नहीं समझते कि रुपी डेप्रिसिएशन का भी फायदा मिलता है when you are investing into the global market. Third, obviously all weather investing वाला जो पोर्टफोलियो है Ray Dalio साहब का, वो तो क्लियरली चीज़ यही कह रहा है ना कि हम जितने अच्छे से वेल डाइवर्सिफाइड रहेंगे, हम जितने अच्छे से अपने आप को डाइवर्सिफाई करेंगे, it will be much better. Exposure हमारा जितना अक्रॉस द ग्लोब रहेगा उतना हमारे लिए बेटर रहेगा। So that is the third reason. And fourth, जो सबसे बढ़िया रीजन मुझे लगता है, फ्रैक्शनल शेयर्स भी हम ले सकते हैं। इंडिया में अगर आपको मान लीजिए टीसीएस का एक शेयर लेना है तो आपको एक पूरा शेयर लेना पड़ता है, बट वहीं पर यूएस में आप 0.5 शेयर्स भी ले सकते हैं, 0.010 शेयर्स भी ले सकते हैं, तो फ्रैक्शन में भी ले सकते हैं। So that is the beauty and this is the reason why we should also have an exposure in the US market. तो अब तक तो हमको Ray Dalio भाई साहब से एक चीज़ समझ में आ गई है दैट भाई अगर हमें अपने पोर्टफोलियो को प्रॉपर हेज रखना है तो हमको डोमेस्टिक इक्विटीज़ के अलावा भी बाहर इन्वेस्ट करना पड़ेगा, specifically something like US industry. तो क्या आप जानना चाहोगे यूएस इंडस्ट्रीज में, यूएस कंपनीज में कैसे इन्वेस्ट किया जाए? बट ये जानने से पहले मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। भारत में जब आप इन्वेस्ट करते हो तो आप किस टाइम के बेसिस पे इन्वेस्ट करते हो? Nine fifty, nine fifteen A M से लेके three thirty P M, correct? But US में ऐसा नहीं होता है। आप जान के हैरान हो जाओगे कि यूएस में दो अलग-अलग टाइमिंग्स हो जाती हैं। आप सोच रहे हो कि भैया ये क्या है, ध्यान से सुनिए। यूएस में जो टाइमिंग रहता है इंडियन स्टैंडर्ड टाइमिंग के हिसाब से वो होता है सेवन पी एम से वन थर्टी पी एम, लेकिन ये कब से कब तक होता है ये भी इंपॉर्टेंट है। ये होता है फोर्टीन्थ मार्च 2021 से लेके सेवेंथ नवंबर 2021, और उसके बाद टाइम हो जाता है एट पी एम से two thirty P M as per Indian standard timing. हैरान कर दिया ना इस बात ने। क्या आपको इस फैक्ट के बारे में पता था? अगर पता था तो कमेंट्स में लिखना, और नहीं पता था तो बिल्कुल लिखिए I didn't know about the about this in the comment section. तो दोस्तों अब आ जाते हैं हमारे प्रमुख सवाल पे कि भाई इतना सारा बता तो दिया आपने, लेकिन यूएस मार्केट में इन्वेस्ट करें तो कैसे करें? Don't worry, I will help you out. दोस्तों एक बहुत ही ब्यूटीफुल ऐप है जिसका नाम है IND Money, जिसमें आप दो मिनट के अंदर अपना फ्री यूएस अकाउंट खोल के धड़ाधड़ इन्वेस्टमेंट चालू कर सकते हो। आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा कि भाई ये सिक्योर्ड है क्या? मतलब हमको हमेशा एक वो रहता है ना, when we are actually investing through other app, तो हमारे माइंड में रहता है यार whether our investment is secured और नॉट. तो ऑफ कोर्स it is secured. क्यों? क्योंकि सेबी रेगुलेटेड है, आईएसओ सर्टिफाइड है, और इतना ही नहीं, सर्टिफाइड है बिशप फॉक्स द्वारा, जो कि खुद गूगल का सिक्योरिटी असेसमेंट प्लेटफॉर्म है। ये जो US stocks होते हैं वो मैनेज होते हैं यूएस ब्रोकर ड्राइव वेल्थ द्वारा, जो कि रेगुलेटेड है फिनरा के थ्रू। तो बेसिकली एक तरीके से देखा जाए तो फुल ऑन सिक्योर्ड है और फुल ऑन आपका कंफर्ट लेवल इस चीज पे रहेगा। The best part is this is commission free. Simple सा आपको डैशबोर्ड पे जाना है, क्लिक करना है कि मुझे एक यूएस अकाउंट यहाँ पे खोलना है फ्री ऑफ कॉस्ट। सो मेरे पास ऑलरेडी एक फ्री यूएस अकाउंट है IND Money में, तो लेट्स सी किस तरह से US stocks परफॉर्म कर रहे हैं। तो मैं डैशबोर्ड पे जाके इसको चेक करता हूँ। हाँ, लेट्स सी गूगल का क्या सीन है दोस्तों। वाह क्या रिटर्न दिए भाई साहब, मौज कर दी एकदम, है ना। चलिए अब एक ऑर्डर प्लेस करते हैं यहाँ पे। सो, एक चीज आप देख रहे हैं, you can buy fractional shares. आप लोग फ्रैक्शनल शेयर्स भी बाय कर सकते हैं एज लो एज 0.01 डॉलर, जो कि करीब करीब 100 रुपए भी है। तो अगर आपको टेस्टिंग करनी है तो आप उतने कम से भी कर सकते हैं। तो what are you waiting for guys, link description में है और आप वहां से जाके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक सीक्रेट तो मैंने आपको Ray Dalio साहब का बता दिया कि भाई ऑल वेदर इन्वेस्टिंग। अब दूसरा, आप लोग जान के हैरान हो जाओगे, जबकि ये हमारी इंडिया की विरासत है, बट स्टिल हम इस चीज़ को फॉलो नहीं करते, ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन। सो बेसिकली दुनिया का सबसे बड़ा hedge fund manager भी ये कह रहा है कि माइंडफुलनेस रहना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही आवश्यकता है इस चीज़ की, ताकि क्योंकि आपका माइंड अगर काम नहीं होगा तब आप ना ढंग से ट्रेड कर पाओगे, ना ढंग से इन्वेस्ट कर पाओगे। तो इट्स वेरी वेरी क्रूशियल कि आप इस चीज़ को करो। इनफैक्ट उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा है कि वो दिन में दो से तीन बार कभी कभार इस तरह का मेडिटेशन करते हैं। ये थोड़ा चैंटिंग बेस्ड मेडिटेशन होता है, जैसे कि हमारे देश में हम ओम का उच्चारण करते हैं उसी तरह से। I am not saying आप डायरेक्टली जाके उस पैटर्न को रेप्लिकेट करो, लेकिन एक चीज को आप समझो कि इतना बड़ा trader, hedge fund manager जब ये चीज कह रहा है कि mindfulness is a very necessary thing for good trading and investing, तो इसमें कुछ तो बात होगी। तो दोस्तों आज हमने सीखा दो चीजें। पहला कि हमको अपना एक्सपोजर सिर्फ डोमेस्टिक इक्विटीज नहीं, बाहर भी रखनी चाहिए, और अक्रॉस द एसेट्स, गोल्ड में भी थोड़ा सा रखो, इंटरनेशनल एसेट्स, सारी चीजों पे रखो आप थोड़ा थोड़ा, तो आपका एक वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बन जाता है। और दूसरी चीज जो हमने सीखी, माइंडफुलनेस और meditation is actually a good thing for a lot of traders. दोस्तों आशा करता हूं आज का ये वीडियो पसंद आया हो आपको। अगर पसंद आया तो मेक श्योर आप इस चीज़ को लाइक कीजिए।
जितने ज़्यादा लाइक्स आएंगे इसी तरह के मैं और बड़े-बड़े hedge fund managers और बड़े-बड़े ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स के माइंडसेट और उसके बेसिस पे वो लोग क्या करते हैं, जो छोटी-छोटी चीज़ें होती है जिसके कारण सक्सेसफुल होते हैं, वो चीज़ें कवर करूंगा। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.
Disco dancer. I am a disco dancer.